भारत के मध्य प्रदेश के मध्य में एक बलुआ पत्थर की पहाड़ी के ऊपर राजसी ग्वालियर किला स्थित है, जो इतिहास का एक मूक प्रहरी है जिसने साम्राज्यों के उत्थान और पतन को देखा है। इसकी भव्य दीवारें जटिल नक्काशी से सजी हुई है और समय के साथ साथ वीरता, साजिश और भारत की अस्थायी भावना की कहानियाँ फुसफुसाती है। ग्वालियर किले की सटीक उत्पत्ति पौराणिक कथा में छिपी हुई है। कुछ खातों में इसका निर्माण तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का बताया गया है। एक लोकप्रिय पौराणिक कथा के अनुसार सूरज सेन नामक एक अस्थायी सरदार कुष्ठ रोग से पीड़ित था, जिसे ग्वालिपा नामक ऋषि ने चमत्कारिक रूप से ठीक कर दिया था। कृतज्ञता में सूरज सेन ने एक किला बनवाया और इसका नाम अपने संरक्षक के नाम पर रखा और ऋषि ने उन्हें पाल की उपाधि जो दी, जो किले के रक्षक के रूप में उनकी भूमिका को दर्शाता था। ग्वालियर किला राजवंशों के उतार चढ़ाव का गवाह रहा है, जिनमें प्रत्येक ने इसकी प्राचीर और महलों पर अपनी अमिट छाप छोड़ी है। तोमर राजपूतों ने सबसे पहले किले पर अधिकार जमाया, उसके बाद प्रतिहारों और कछवाहों का स्थान आया। सोलहवीं शताब्दी में मुगल सम्राट बाबर ने ग्वालियर पर कब्जा कर लिया और यह दो शताब्दियों से अधिक समय तक मुगल शासन के अधीन रहा। मुगल काल के दौरान ग्वालियर किला एक समृद्ध सांस्कृतिक और कलात्मक केंद्र में बदल गया। सम्राट अकबर ने किले के भीतर एक टकसाल की स्थापना की और उनके बेटे जहांगीर ने छठे सिख गुरु हरगोबिंद साहिब को इसकी दीवार के भीतर कैद कर दिया। मान सिंह तोमर के शासनकाल के दौरान किले का वास्तुशिल्प वैभव अपने चरम पर पहुंच गया, जिन्होंने हिंदू वास्तुकला की उत्कृष्ट कृति मान मंदिर पैलेस का निर्माण किया। अठारहवीं शताब्दी में मराठा जनरल महादजी सिंधिया ने ग्वालियर पर कब्जा कर लिया और सिंधिया राजवंश की स्थापना की, जिसने इस क्षेत्र पर एक शताब्दी से अधिक समय तक शासन किया। सिंधियों ने किले के विकास, विस्तार और इसकी संरचनाओं के सौंदर्यीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हालांकि उनका शासनकाल अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के उथल पुथल भरे दौर के साथ भी मेल खाता था, जब किला ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह का केंद्र बिंदु बन गया था। आज ग्वालियर किला भारत की समृद्ध और विविध विरासत के प्रमाण के रूप में खड़ा है। इसकी ऊंची दीवारें, जटिल नक्काशी और शानदार महल बीते युग की भव्यता की झलक पेश करते हैं। किले का इतिहास वीरता, साजिश और कलात्मक प्रतिभा की कहानियों से बुना हुआ एक टेपेस्ट्री है, जो इसे भारत के आकर्षण अतीत को जानने की इच्छा रखने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए अवश्य देखने योग्य स्थान बनाता है। और भी किलों से जुड़ी जानकारी और किलों के बारे में जानने के लिए हमारे वीडियो।